Hindi Bolegi चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको कानून की सभी धाराओं के बारे में पूरे विस्तार से जानकारी देंगे। इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि भारतीय कानून में किस अपराध के लिए कौन सी धारा बनाई गई है। चलिए शुरू करते हैं। धारा 307, ये धारा तब लगती है जब कोई किसी की हत्या करने की कोशिश करता है। धारा 302, जब कोई किसी की हत्या कर दे तो धारा 302 लगाई जाती है। धारा 376, जब कोई किसी लड़की का बलात्कार कर दे तो धारा 376 लगाई जाती है। धारा 395, जब कोई डकैती करता है तो धारा 395 लगाई जाती है। धारा 377, ये धारा तब लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति अप्राकृतिक कृत्य करता है, यानी जब कोई इंसान किसी लड़की के बलात्कार के बाद उसके साथ बहुत ही घिनौनी हरकत करता है तो उस पर धारा 377 लगाई जाती है। यानी जब कोई व्यक्ति किसी लड़की के बलात्कार के बाद उसके अंगों को काट देता है या उसको चोट मार देता है तो ऐसे व्यक्ति पर धारा 377 लगाई जाती है। धारा 396, जब कोई व्यक्ति डकैती करने के दौरान किसी इंसान की हत्या कर देता है तो उस पर धारा 396 लगाई जाती है। धारा 120, जब कोई व्यक्ति षड्यंत्र रचता है, यानी किसी के घर में चोरी करने की कोशिश करता है या किसी बैंक को लूटने की कोशिश करने के लिए प्लान बनाता है तो उसको षड्यंत्र रचना कहते हैं और ऐसे व्यक्ति पर धारा 120 लगाई जाती है। धारा 365, ये धारा तब लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति अपहरण करने की कोशिश करता है। धारा 201, ये धारा तब लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति अपराध करने के बाद सबूत मिटाने की कोशिश करता है। धारा 412, ये उस व्यक्ति पर लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति किसी के चेन छीनता है या किसी से पैसे छीनने की कोशिश करता है या किसी से मोबाइल छीनने की कोशिश करता है, यानी धारा 412 उस व्यक्ति पर लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति छीना झपटी करता है। धारा 378, ये उस व्यक्ति पर लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति छोटे मोटे सामान की चोरी करने की कोशिश करता है या चोरी कर लेता है। धारा 300, ये उस व्यक्ति पर लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति किसी की हत्या कर देता है। धारा 309, ये उस व्यक्ति पर लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति खुदकुशी करने की कोशिश करता है, यानी आत्महत्या करने की कोशिश करता है और वो बाद में बच जाता है, तो ऐसे व्यक्ति पर धारा 309 लगाई जाती है। धारा 312, ये उस परिवार पर लगाई जाती है जब कोई परिवार गर्भपात करने की कोशिश करता है, यानी किसी बच्चे को गिराने की कोशिश करता है, यानी कि अबॉर्शन करवाने की कोशिश करता है। धारा 351, ये ऐसे व्यक्ति पर लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति किसी को मारने के लिए किसी दूसरे इंसान पर हमला कर देता है, तो ऐसे व्यक्ति पर धारा 351 लगाई जाती है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को भारतीय कानून की सभी धाराओं से संबंधित ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।